Hello everyone, welcome to my channel Ritz cooking. Friends, आज हम बना रहे हैं palak paneer cheese rolls. ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, आप इसको ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। सबसे पहले हमने लिए 500 ग्राम पालक। इसको हमने साफ़ करके चार से पाँच पानी से अच्छे से धो लिया है। आप इसको अच्छे से धो लीजिए। अब यहाँ पर हमने पानी गर्म करने रख दिया है, तो पालक को इसके अंदर डालेंगे और ब्लांच करेंगे। यहाँ पर हमको दो से तीन मिनट तक ही पालक को ब्लांच करना है, बहुत ज़्यादा इसको हमको ब्लांच नहीं करना है। पालक हमारी अच्छे से हो चुकी है। यहाँ पर हमने एक बॉल में ठंडा पानी ले लिया, इसके अंदर पालक को डाल देंगे और पालक जब ठंडा हो जाएगा तो इसको छन्नी के अंदर छान लेंगे। इससे क्या पालक का कलर अच्छा रहता है। और इसको ग्राइंडर जार में डाल लेते छान कर। इसमें पानी नहीं डालना है, इसको हमको ऐसे ही पीसना है। पीसते टाइम इसमें हम डालेंगे तीन हरी मिर्च और एक ही अदरक का टुकड़ा। और ये देखिए पालक पीस चुकी है। यहाँ पर हमने लिया है तीन कप गेहूं का आटा, उसमें डाला है एक चम्मच नमक। अब इसमें हम पालक डाल देंगे और इससे हम आटे को गूंदेंगे। आटे को हमको एकदम सॉफ्ट सा गूंदना है, जैसे हम रोटी का आटा गूंदते वैसा ही गूंदना है। जैसे सॉफ्ट सा हम रोटी के लिए आटा गूंदते हैं वैसा ही आटा हमको इसके लिए गूंदना है। पहले हम पानी नहीं डालेंगे, इसको अच्छे से पालक को हम मिक्स करके देखेंगे आटे के अंदर, फिर हमको जितनी ज़रूरत लगेगी तब हम पानी डालेंगे। अब हमने ग्राइंडर जार में थोड़ा सा पानी डाल लिया है ताकि जो पालक उसमें लगी हुई है वो भी निकल जाए और इसको हम अच्छे से गूंद लेते हैं आटे को। आटा हमारा गूंद चुका है, इसको हम कपड़े से ढककर रख देते हैं। अब बनाते हैं स्टफिंग। तो यहाँ पर हमने ले ली है एक गाजर, साथ में एक शिमला मिर्च, दो से तीन स्प्रिंग अनियन, थोड़ा सा पत्ता गोभी और साथ में हमने लिया है पनीर और प्याज। अब हम स्टफिंग बनाते हैं। तो इसके लिए हमको सब्जियों को सौते करना है, इसको बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है। तो सबसे पहले हम ले लेंगे कढ़ाई और कढ़ाई में हम डालेंगे तेल और तेल को गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो चुका है, इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और इसको कुछ सेकंड्स के लिए फ्राई करेंगे। अब इसमें डाल देंगे एक कटा हुआ प्याज और प्याज को भी हम फ्राई करेंगे। प्याज को बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, जब तक ये थोड़ा सा सॉफ्ट सा ना हो जाए तब तक इसको हमको पकाना है। ये देखिए प्याज अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। अब इसमें हम सारी सब्जियां डाल देंगे। आप इसमें अपनी पसंद की कोई भी सब्जी डाल सकते हैं, कॉर्न भी डाल सकते हैं और इसमें आप वो मशरूम भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो सब्जी आप इसके अंदर डाल सकते हैं। इसको हम हाई फ्लेम पर सोते करेंगे, बहुत ज़्यादा इसको हमको गलाना नहीं है सब्जियों को, इसको सिर्फ हमको हल्का सा पक जाए, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा पक जाएगा उतना ही रहने देंगे। सब्जियां अच्छे से सौते हो चुकी है। अब इसमें हम डाल देंगे पनीर। यहाँ पर हमने 200 ग्राम पनीर डाला है।
अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से डाल लीजिए। एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच अमचूर पाउडर। आप इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब यहाँ पर हमने ले ली है एक कप दही। दही को हमने छन्नी के अंदर डाल के इसका सारा पानी निकाल लिया है। हम कर्ड ले लेंगे। इसमें डालेंगे दो चम्मच टोमेटो सॉस और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप इसकी जगह मेयोनीज भी ले सकते हैं या जो भी आपको पसंद हो हरी चटनी भी ले सकते हैं, जो भी आपको फ्लेवर पसंद हो ले सकते हैं। यहाँ पर हम आटा ले लेंगे, इसकी रोटी बनाएंगे। तो पहले इसको सूखे आटे में डस्ट कर लेंगे और इसकी रोटी बना देंगे। जिस तरह से हम रोटी बनाते वैसे ही बनाना है। यहाँ पर हमने तवा गरम करने रख दिया है। रोटी को बेलकर हम तवे के ऊपर डाल देते हैं और इसको सीखने देंगे एक साइड से। अब इसको पलट देंगे। अब इसको हम गैस के ऊपर ऐसे फुला लेते हैं और सारी रोटियां हम इसी तरीके से बना लेंगे। पहले आप ये रोटियां बनाकर रख लीजिए सारी। देखिए, अगर आपके बच्चे पालक नहीं खाते तो आप इस तरीके से उनको खिला सकते हैं। सारी सब्जियां भी अंदर चली जाती है और पालक भी चली जाती है। सारी रोटी को हमने इस तरीके से सेक लिया है। अब हम रोटी के ऊपर लगाएंगे जो हमने दही का डिप तैयार किया है वो लगा देंगे और इसके ऊपर डाल देंगे सारी वेजिटेबल्स जो हमने सोते करके रखी हुई है। इसके ऊपर डालेंगे हम चीज़ और इसका रोल बना लेंगे इस तरीके से और इस पे हम लगा लेंगे बटर। आप इस पे घी लगा सकते हैं, तेल लगा सकते हैं, बटर लगा सकते हैं, जो आप चाहें। और तवे पर इसको हम सेक लेंगे अच्छे से। दोनों साइड से हम पलटते हुए इसको हम अच्छे से सेक लेते हैं। और ये देखिए सेक चुका है। अब इसको हम निकाल लेते हैं और इसी तरीके से हम सारे सेक लेंगे। अगर आपको इसी तरह से नई नई रेसिपी सीखनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। तो ये हमारे पालक पनीर चीज़ रोल बनकर तैयार हो गए हैं। अब आप इसको खुद भी Khaiye और सबको खिलाइए।